हेलो फ्रेंड्स, केम छो मजामा। तो स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vandana Chauhan vlogs में। मेरा नाम वंदना है और मेरे साथ मेरे 8 महीने का बेटा Dhruv है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ले चलूँगी मेरे ननंद कोमल बाईसा की सगाई को और ख़ास बनाने के लिए। ये दिन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि हम पहली बार उनके होने वाले हस्बैंड से मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, इस खूबसूरत से दिन की शुरुआत करते हैं। तो हम सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है आज, क्योंकि हम पारंपरिक जो हमारी एंगेजमेंट की रस्म होती है, जो दस्तूरी की रस्म होती है, वो आज करने वाले हैं। और आज से जमाई राजा हमारे हो जाने वाले हैं, हमारे परिवार के मेंबर हो जाने वाले हैं। और उसके पहले ना मैं आप लोगों को छोटू सा रूम टूर दे देती हूँ। तो ये वाली जो रूम थी ना वो हमारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। यहाँ से जो विंडो का व्यू था वो तो इतना कुछ खास था नहीं, लेकिन रूम और होटल बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। और हम तैयार होकर फिर पहुंच गए थे हॉल में, जहां पर आज की एंगेजमेंट होने वाली थी, दस्तूरी होने वाली थी। और जैसे ही हम वहाँ पर पहुँचे ना तो Dhruv की थोड़ी सी तबीयत डाउन होने लग गई थी, उसको कोल्ड हो गया था। तो एक्चुअली आज सुबह से ही ना उसको बहुत ज़्यादा कोल्ड है, लेकिन फिर भी मुझे पहले तो लगा कि चलो भाई नॉर्मल है तो उस हिसाब से चलेगा, लेकिन फिर बाद में बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गई थी। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को सगाई की रस्में थोड़ी बहुत बता देती हूँ। तो सगाई का जो आयोजन है ना वो बहुत ही बड़े you know धूमधाम से किया गया था। और वहाँ के खाना भी है ना एकदम लाजवाब था। रिश्तेदार भी है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा व्यवहार कर रहे थे हमारे साथ में, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और सबने दिल खोलकर रस्म को और खाने के <laughs> मज़े भी लिए और रस्मों के भी बहुत ज़्यादा मज़े लिए। तो ये वाला जो आ, मतलब एरिया है ना, भीलवाड़ा जो सिटी है, तो वो हमारे यहाँ से मतलब आ, हम शिवगंज से हैं और वो भीलवाड़ा के हैं, तो उस हिसाब से ना थोड़े से चेंजेस होते ही है। मतलब प्लेस जब भी चेंज होती है तो थोड़े बहुत तो you know रीति रिवाज भी चेंज होते ही हैं, तो उस हिसाब से थोड़े थोड़े चेंजेस थे। तो हमने एंजॉय भी किया एंड बहुत सारी चीज़ें न्यू देखी भी। एंड देखिए कितनी सारी लेडीज जेंट्स वगैरह सब थे। तो हमारे यहाँ पर ना इसी तरीके से करते हैं। और यहाँ पर देखिए हमारे जमाई राजा भी बैठे हैं पाट पर, और पंडित जी अब दस्तूरी की जो स्टार्टिंग है वो करने वाले हैं। तो हम सब तो बहुत ज़्यादा खुश हैं। और मेरी हालत आप लोग देख लीजिए, इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी क्योंकि Dhruv है ना मतलब रोना ही बंद नहीं कर रहा था, उसको कोल्ड भी था, तो उस हिसाब से। और लेकिन फिर भी है ना Dhruv ने बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया, वो मज़े से है ना मतलब अपने पापा जी के साथ में बैठा था। और यहाँ पर देखिए मेरे पापा जी यानी कि मेरे ससुर जी बैठे। तो गाइज़ मैं आप लोगों को बता दूं, जो कोमल बाईसा है ना वो मेरे मामिया ससुर जी के लड़की है, मतलब मेरे ननंद तो है वो, लेकिन मेरे जो मम्मा है ना मतलब मेरी जो सासू माँ है उनके भाई की बेटी है, तो उनकी सगाई है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए जो कोमल बाईसा के बड़े ससुर जी ससुर जी ये सब है ना, उनको इस तरीके से नारियल देते हैं और एक वो रेड कलर का कपड़ा भी होता है वो भी देते हैं और साथ में लिफाफे देते हैं। तो पहले ना सबका टीका वगैरह लगाते हैं और बहुत ही है ना एकदम रिस्पेक्टफुल तरीके से बहुत ही अच्छे से ये सारी रस्में हुई। तो मुझे तो देखकर है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और हमारी जो एंगेजमेंट थी ना मतलब मेरी और मिस्टर परमार की, तो वो तो एकदम सामने सामने ही हुई थी, मतलब अंगूठी वगैरह पहनाकर और मतलब दोनों तरीके से हुई थी। वैसे दस्तूरी भी हुई थी, लेकिन हमारे यहाँ पर है ना मतलब पंडित जी नहीं आते हैं। हमारे यहाँ पर जो हमारी सासू माँ होती है, बड़ी सासू माँ होती है और ननंद होती है ना, तो वही सब ये रस्म को कंप्लीट कर देते हैं और तभी से मतलब एंगेजमेंट पक्की हो जाती है। लेकिन यहाँ पर पंडित जी को बुलाया गया था और बहुत ही अच्छे से ना मतलब पूजा पाठ वगैरह करके बहुत ही अच्छे से मतलब हुई थी। तो मुझे तो है ना देखकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था और सब लोग इतने ज़्यादा खुश थे ना, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। एंड गाइज़ ऐसा भी है ना मतलब कोमल बाईसा के जो मम्मा है ना वो अब इस दुनिया में है नहीं, तो उस हिसाब से ना सब लोग मतलब थोड़े से इमोशनल भी हो गए थे, क्योंकि ये जो मोमेंट होता है ना मतलब बच्चों की जब सगाई हो रही हो, शादी हो रही हो, तो ये ना उनके पेरेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा you know precious moments होते हैं। एंड मैं जब मामा जी को यहाँ पर देख रही थी ना, सब जगह पर मतलब वो है ना मतलब हर चीज़ का ध्यान रख रहे थे कि यहाँ पर भी मुझे देखना है, वो भी मुझे करना है। तो you know बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है यार, मतलब जब एक भी आपका पार्टनर you know ना हो, मतलब हस्बैंड नहीं होता है किसी के तो भी तकलीफ़ होती है, और जब वाइफ नहीं होती है ना तब भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और यहाँ पर तो बेटी की सगाई हो रही है तो उस हिसाब से खैर चलिए इमोशनल नहीं होना है आज के दिन। आज के दिन हम सब खुश होंगे एंड हम सब है ना जानते हैं कि हमारे जो मामीसा हैं उनकी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके बच्चों पर रहेगी और हम सब पर रहेगी, हमारी पूरी फैमिली पर रहेगी। तो देखिए यहाँ पर है ना इस तरीके से मतलब है ना साफ़ा पहनाने की भी रस्म होती है। तो देखिए कितने अच्छे से है ना अंकल जी ने खुद ही साफ़ा पहन लिया, मतलब देखिए इतना ज़्यादा ना इसको है ना मतलब ये वाला जो टर्बन होता है ना वो हमें खुद पहनना होता है या फिर हमें कोई पहनाता है। तो वही सब रस्में चल रही थी, तो हम सब बहुत ज़्यादा खुश थे और सब लोगों को देख रहे थे, सब रिलेटिव्स को देख रहे थे। और काफ़ी लोगों को तो है ना मैं खुद भी नहीं जानती थी क्योंकि मैं खुद फर्स्ट टाइम मिली हूँ। तो जो हमारे जैसे कि मेरे बुआ मासी सा थे वगैरह और मामी सा वगैरह थे ना, तो वो सब हमें बता रहे थे कि ये वो है, ये वो लगते हैं इनके कोमल बाई सा की ननंद है, ये जेठानी है, ये वो सब। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और जो लेडीज़ होते हैं ना तो उनको इस तरीके से ना मतलब ड्रेस वगैरह दी जाती है। और उसके बाद में यहाँ पर देखिए ध्रुव की हालत कैसी हो गई है। तो ये क्लिप है ना नेक्स्ट डे का है और ध्रुव को यहाँ पर बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी। एंड सगाई की है ना गाइस मैं ज़्यादा वीडियो ले नहीं पाई थी क्योंकि है ना सगाई के टाइम में ही मतलब जैसे इस तरफ में ना मतलब धूमधाम से सगाई चल रही है और दूसरी तरफ में ना ध्रुव को इतना तेज़ फीवर आ गया था ना, तो उस वजह से मुझे तो उसको लेकर फटाफट भागना पड़ा हॉस्पिटल में। और बहुत ही ज़्यादा है ना मतलब मुझे तो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा था। और बुखार भी ध्रुव को इतना ज़्यादा हाई था ना कि मतलब है ना मुझसे तो रहा ही नहीं गया। और ध्रुव के पापा तो बिल्कुल भी मतलब है ना वो एक भी परसेंट के लिए ना रुकते नहीं है कभी भी। उनको मतलब अगर थोड़ा सा भी लगता है ना कि तकलीफ़ हो रही है बच्चे को तो फटाफट मतलब लोकल डॉक्टर के पास ही हम लेकर गए ध्रुव को। और मेरा मन तो इतना ज़्यादा घबरा रहा था ना मतलब अपने बेटे को इस हालत में देखकर, लेकिन फिर डॉक्टर है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे और डॉक्टर ने दवाई दी और डॉक्टर ने मुझे भी बोला कि देखिए इतना डरिए मत, कोल्ड की वजह से ऐसे हो जाता है एंड मौसम भी चेंज हो रहा है तो उस वजह से। तो फिर डॉक्टर ने जो दवाई दी ना उससे तीन चार घंटे में ही फ़र्क पड़ गया था। और ये वाली जो क्लिप आप लोग देख रहे हैं ना मतलब ट्रैवलिंग की, तो वो है नेक्स्ट डे की। तो अगली सुबह जैसे ही हम होटल से चेकआउट करके वापस जाने के लिए तैयार हुए ना, तो हमें याद आया कि रास्ते में ही नाथद्वारा मंदिर भी है। तो ये मंदिर ना बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है और यहाँ शिव जी की है ना एक विशाल मूर्ति स्थापित है जो लोगों के लिए आकर्षण का प्रमुख केंद्र है। तो हमने सोचा कि मंदिर में दर्शन के लिए ज़रूर जाना चाहिए। वहाँ पहुंचकर शिव जी की मूर्ति को देखकर है ना मन को इतनी ज़्यादा शांति मिली ना, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर देखिए हम पहुँच गए हैं और यहाँ पर है ना पार्किंग की व्यवस्था वगैरह, मतलब टूरिस्ट जो होते हैं ना या फिर जो श्रद्धालु होते हैं जो मतलब यहाँ पर पूजा पाठ के लिए आते हैं ना, तो उनको एक परसेंट की तकलीफ़ नहीं होती है। और यहाँ पर देखिए हम थोड़ा घूमने के लिए भी आए थे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और दीपावली अभी अभी गई है तो उस हिसाब से ना सब जगह डेकोरेशन वगैरह हो रखा था। और यहाँ पर देखिए स्नोफॉल का ना एक काइंड ऑफ थीम बनाया हुआ है, तो यहाँ पर बच्चे भी बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे और मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा यहाँ पर आकर। सो गाइज, नाथद्वारा राजस्थान के राजसमंद डिस्ट्रिक्ट में ये स्थित है और ये बहुत ही you know प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। और यहाँ शिव भगवान की एक विशाल मूर्ति स्थापित है जो दुनिया की सबसे ऊंची शिव मूर्तियों में से एक है। तो मूर्ति की जो ऊंचाई है ना वो 369 फीट ऊंची है, मतलब एज पर गूगल मैं आप लोगों को बता रही हूँ। और ये मूर्ति शिव भगवान के मेडिटेशन पोज में है जो शांति और ध्यान का प्रतीक है। और यहाँ पर देखिए जाने के लिए ना ट्रेन भी थी, मतलब ऐसे ट्रेन का ट्रेन का व्हीकल था। और यहाँ पर है ना पर पर्सन हंड्रेड रुपीज़ लिए गए थे, तो हम पांच लोग थे तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ लिए गए थे, मतलब आने के भी और जाने के भी दोनों मिलाकर। तो उस हिसाब से हंड्रेड रुपीज़ मुझे सही लगे क्योंकि वो थोड़ा सा दूर भी था। तो यहाँ पर देखिए हम ट्रेन के मज़े लेते हुए फिर जा रहे हैं। तो आगे ध्रुव सा के पापा जी एंड ध्रुव और मम्मा और पापा जी बैठे थे और पीछे के डिब्बों में हम बैठे थे, मैं और मेरे देवर सा। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रही थी। और ध्रुव सा के पापा जी ने भी ना बहुत ज़्यादा हेल्प की मुझे वीडियो शूट करने में, क्योंकि मैं ना एक दिन पहले का वीडियो बिल्कुल भी नहीं ले पाई थी। एंड गाइस ना पता नहीं क्यों मेरे साथ तो हमेशा ऐसे होता ही है, जब भी मैं किसी भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती हूँ ना कि ऐसे करेंगे सगाई में, वैसे करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तो वो चीज़ मेरे साथ ना बिल्कुल होती ही नहीं है, उसका <laughs> बिल्कुल ऑपोजिट ही हो जाता है। लेकिन मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि ध्रुव की हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, लेकिन फिर भी अभी है ना ध्रुव काफ़ी हद तक मतलब अच्छा फील कर रहा है।
एंड गाइस इस मूर्ति के निर्माण में ना करीब चार साल लगे और इसे 2019 में समर्पित किया गया। तो ये राजस्थान की टूरिज़्म का एक बहुत ही बड़ा केंद्र बन चुका है अब तो। और बहुत सारे लोग कितनी मतलब है ना अलग अलग जगहों से यहाँ पर आ रहे थे, इतने अलग अलग स्टेट से, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और देखिए कितनी लंबी ऊंची मूर्ति बनाई हुई है और यहाँ पर जाने में भी ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो आपको ज़्यादातर मतलब है ना अगर चलकर नहीं जा पाएंगे आप इतना तो, तो मेरे से भी नहीं जा पाई थी मतलब मैं भी, और मेरे साथ में तो खैर Dhruv था तो उस वजह से। लेकिन आप अगर आप कपल में आते हो या फिर यंग हो तो, तो आप ऑब्वियसली आ ही सकते हो, लेकिन अगर आपके साथ में बच्चा है या फिर आपके साथ में you know जैसे हमारे साथ में मॉम डैड भी थे तो उनको भी इतना चलने के लिए होता नहीं, तो इसीलिए फिर हमने ये वाली गाड़ी की थी। और देखिए हम यहाँ पर पहुँच गए हैं और यहाँ पर है ना इतना अच्छे से मतलब सब कुछ बनाया हुआ है ना, तो मुझे तो एक टाइम के लिए सच बोलूँ ना लग ही नहीं रहा था कि मैं राजस्थान में हूँ, इतना ज़्यादा अच्छे से मतलब बनाया हुआ। तो हमारा राजस्थान भी दुबई से कम नहीं है गाइस। और मूर्ति के आसपास है ना एक धार्मिक परिसर बनाया गया है जिसमें शिव मंदिर, ध्यान कक्ष और संस्कृति म्यूजियम भी है। और मूर्ति को है ना स्टेनलेस स्टील और कंक्रीट से बनाया गया है जो इसे मजबूती और स्थिरता प्रदान करता है। और ये मूर्ति सिर्फ धार्मिक महत्वता के लिए ही नहीं बल्कि राजस्थान के विकास और टूरिज़्म के लिए भी एक महत्वपूर्ण स्थल है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था यहाँ पर आकर। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया बिल्कुल भी लग ही नहीं रहा था कि हम राजस्थान में, ऐसे ही लग रहा था हम फॉरेन कंट्री में आ गए, दुबई में आ गए, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर ना फ़न एक्टिविटीज़ के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें थी, तो मुझे तो यहाँ ना यहाँ पर आकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। और ये मूर्ति जो है ना वो शिव भगवान के आदि योगी स्वरूप को दर्शाती है, जो मानवता के लिए योगा का पहला उपदेश था। तो मूर्ति का दृश्य सूर्योदय और सूर्य सेतु के समय और भी अद्भुत लगता है। और अगर आप नाथद्वारा जा रहे हैं ना तो इस मूर्ति के दर्शन ज़रूर करें और शिव भगवान की कृपा का अनुभव भी ज़रूर ज़रूर करें। तो देखिए गाइस हम यहाँ पर पहुँच गए हैं और यहाँ पर है ना फिर हमने बहुत सारी पिक्चर्स भी क्लिक की और फ़ोटोज़ भी लिए और साथ ही मैं रील्स भी बनाई इंस्टाग्राम पर। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे तो यहाँ पर आकर। और जो लोग यहाँ पर आए हुए हैं ना आप लोगों की भी जो यादें वो रिफ़्रेश होगी होगी। और मैं भी यहाँ पर फर्स्ट टाइम I थी तो मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो मैं ना फटाफट मतलब सबको बोल रही थी आप लोग फटाफट खड़े हो जाओ, मैं सबके फ़ोटोज़ लेती हूँ, वीडियोज़ लेती हूँ। तो मैं तो ना एकदम पागल ही हो गई थी फ़ोटो और वीडियो ले लेकर, और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था यहाँ पर आकर। और ये देखिए जो ट्रेन हमें लेकर आई थी ना वही ट्रेन वापस भी जा रही है। और फिर है ना देखिए यहाँ पर ऋतिक मुन्ना की भी तबीयत ख़राब हो गई, तो ना कुछ ना कुछ मतलब चलते ही रहता है जब ट्रैवल करते हैं ना, किसी की तबीयत ख़राब है, कोई ठीक हो रहा है, कोई नहीं हो रहा है, तो ये सब चलता ही रहता है गाइस। अब फैमिली इतनी बड़ी होगी तो उस हिसाब से फिर प्रॉब्लम्स भी ऊपर नीचे होती रहती है। और यहाँ पर देखिए मैं रील्स भी बना रही हूँ और फ़ोटोज़ भी क्लिक कर रही हूँ। तो ये वाली जो वीडियो है ना वो मेरे पापा जी यानी कि मेरे ससुर जी ने कैप्चर की है। तो अभी जब मैं फ़ोन देख रही हूँ ना तब मुझे पता चला, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और तो दोस्तों आप लोगों को है ना आज की वीडियो I just hope कि अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। और आप लोग भी फटाफट हाथ जोड़कर भगवान से ना आपकी विश पूरी होने के लिए मांग लीजिए, पूजा पाठ कर लीजिए। तो मैं होप करती हूँ कि आप लोगों की भी विशेष जल्दी ही पूरी होगी। और यहाँ पर देखिए ध्रुव वापस बैठ चुका है गाड़ी में। तो बस अब हम हो गए हैं रवाना और हम थोड़ी ही देर में पहुँच जाएंगे वापस। तो अब हमें ना शिवगंज भी जाना है और उधर के लिए भी बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था, तो लगभग तीन चार बज गए थे। तो इसीलिए फिर हम यहाँ पर फटाफट है ना यहाँ से निकल रहे थे। और देखिए ऋतिक बना की हालत, इतने ज़्यादा थक गए ना बेचारे, और उनको भी है ना फीवर जैसे लग रहा था। लेकिन फिर भी मैं, मैं थोड़ी ना किसी को छोड़ती हूँ, सबके ना फ़ोटोज़ वीडियोज़ तो लेती ही रहती हूँ। तो मुझे तो यहाँ पर आकर है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। एंड I just hope कि आप लोगों ने भी ये वाली वीडियो को एंजॉय किया होगा। And I am so sorry कि मैं ना और भी अच्छे से मतलब है ना इसको कवर कर सकती थी, लेकिन नहीं कर पाई। अब क्या करें, मतलब जो चीज़ें होनी होती है ना वो होकर ही रहती है, तो वही सिचुएशन मेरे साथ में थी। और यहाँ पर देखिए जो गाड़ी वाले अंकल थे ना वो भी मतलब है ना <laughs> गाड़ी चलाने को मतलब है ना इतना ध्यान में रख ही नहीं रहे और ध्रुव के साथ में ही बातें वगैरह कर रहे थे। और ध्रुव का जो आउटफिट है ना वो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये वाला जो शर्ट था ना जो ध्रुव ने अभी पहना था वो भी मैंने राजस्थान से ही परचेज़ किया है। एंड रात के बज गए हैं ग्यारह, रूम की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है और मेरी भी। और अभी मुझे बिस्तर वगैरह भी करने हैं, तो मैं पहले तो सब अच्छे से समेट कर रख देती हूँ और उसके बाद में ही अच्छे से बिस्तर करूँगी, क्योंकि चींटियाँ वगैरह ना फिर बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। आशा करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना subscribe. Bye bye, take care, love you all guys. मिलते हैं नई वीडियो में और नए जोश के साथ में, क्योंकि अभी फ़िलहाल तो ध्रुव की जो हालत है उस हिसाब से मुझे भी थोड़ा टाइम लगेगा ये सब समेटने में, तो उस हिसाब से मैं बता नहीं पाऊँगी आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो कब आएगी, लेकिन जल्दी ही आएगी और बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ आएगी। Bye bye, take care, love you all guys.